तमाम युवाओं छात्राओं के इस प्रदर्शन को लोक जनशक्ति पार्टी का समर्थन है। 2014 से ही अभ्यर्थी का जो मामला फंसा हुआ है काउंसलिंग का, ये अभी तक तो राज्य सरकार क्लियर नहीं किया है। और जैसा कि तमाम मीडिया
जीतन राम मांझी उस समय मुख्यमंत्री हुआ करते
तो मांझी जी इस पे क्यों नहीं सवाल उठाते हैं, इस पे उन क्यों नहीं बोलते हैं? राज्य सरकार तमाम युवाओं पे लाठी चार्ज करती है, पानी की बौछार करती है, ये कतई उचित नहीं है। देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी से हम लोक जनशक्ति पार्टी का आग्रह कि वो खुद इस विषय को देखें और इसमें हस्तक्षेप करें। ये जो राज्य सरकार जो एनडीए का चल रहा है बिहार में, ये तानाशाही सरकार चला रहे हैं नीतीश कुमार जी। तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार जी को बिहार का मुख्यमंत्री ना होकर के तालिबान का मुख्यमंत्री होना चाहिए। तो मैं नीतीश कुमार जी को सलाह देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि युवाओं के साथ दिए गए वादे पे वो खड़े उतरे और सम्मान के साथ काउंसलिंग करा के तमाम लोगों को बहाली कराएं। और पूरे अभ्यर्थियों के साथ लोक जनशक्ति पार्टी खड़ी है इस आंदोलन में। शांतिपूर्वक तरीके से यह आंदोलन हो और राज्य सरकार से हम भी मांग करें कि इनकी मांगे अविलंब पूरी होनी चाहिए।
राजधानी पटना में अभ्यर्थियों का प्रदर्शन आए दिन देखने को मिलता है। अपनी मांगों को लेके आपको बता दूं कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग 2014 बहाली प्रक्रिया की काउंसलिंग अभी तक पूरी नहीं हुई है। कल छात्रों के द्वारा महाआंदोलन किया जाएगा। बात करेंगे लोजपा के प्रवक्ता हमारे साथ हैं कृष्ण कुमार कल्लू। कल्लू जी, कल छात्रों के द्वारा महाआंदोलन किया जा रहा है बिहार सरकार के खिलाफ, क्योंकि लगभग सात साल हो गए हैं काउंसलिंग नहीं हुआ है बिहार कर्मचारी चयन आयोग का।
बिहार में एनडीए के वर्तमान सरकार चुनाव के वक्त इन लोगों ने ही कहा था छात्र और युवाओं के लिए सरकार अगर एनडीए की बनती है तो 19 लाख रोजगार दिए जाएंगे। 2014 से ही अभ्यर्थी का जो मामला फंसा हुआ है काउंसलिंग का, ये अभी तक तो राज्य सरकार क्लियर नहीं किया है। और जैसा कि तमाम मीडिया
जीतन राम मांझी उस समय मुख्यमंत्री हुआ करते थे।
तो मांझी जी इस पे क्यों नहीं सवाल उठाते हैं, इस पे उन क्यों नहीं बोलते हैं? तो सिर्फ इनको भगवान राम का ही नाम याद आ रहा है। तो देखिए, जिस नीतीश कुमार जी के भरोसे जनता ने इनको मत दिया थोड़ा बहुत, चूंकि इनको ऊपर से सीधे जनता ने नीचे धूल चटाने का कार्य किया और बिहार के युवाओं छात्राओं के साथ जिस तरीके से एनडीए के सा, आ, साथ जो लोग हैं वो लोग जो खिलवाड़ कर रहे हैं, ये अपने आप में बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। तो कहीं ना कहीं एनडीए सरकार को सोचना चाहिए और तमाम युवाओं को, छात्रों को जो उन्होंने वादा किया था उस वादे पे उन्हें पूरी खड़ी उतरने चाहिए, तो खड़े क्यों नहीं उतर रहे हैं भाई नीतीश कुमार?
कल महाआंदोलन कर रहे हैं तमाम अभ्यर्थी, पूरे बिहार भर से अभ्यर्थी जुट रहे हैं। एक महाआंदोलन बिहार सरकार के खिलाफ, क्योंकि लगभग सात साल हो गए हैं बहाली निकाली गई थी। जीतन राम मांझी खुद भी मुख्यमंत्री थे उस समय। लगातार नीतीश कुमार कहते हैं रोजगार की बात करते हैं, उनकी पार्टी कहते हैं कि नौवीं फेल रोजगार कहाँ से देगा और हमारे सरकार में रोजगार ही रोजगार हुआ, लेकिन युवाओं लगातार सड़क पे और कल महाआंदोलन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ। कैसे देख रहे हैं इसको?
नहीं देखिए, सरकार के नीतियों का विरोध लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Chirag Paswan जी हर वक्त करते आ रहे हैं और पूरे अभ्यर्थियों के साथ लोक जनशक्ति पार्टी खड़ी है इस आंदोलन में। शांतिपूर्वक तरीके से यह आंदोलन हो और राज्य सरकार से हम भी मांग करें कि इनकी मांगे अविलंब पूरी होनी चाहिए, क्योंकि राज्य सरकार जो है इनके नाम पे ही जनता को ठगने का कार्य किया है, जनता से इन्होंने ही वोट ले लिया है। तो फिर युवाओं के द्वारा दिया गया वोट, अगर युवाओं को आप रोजगार नहीं देते हैं, नौकरी नहीं देते हैं, तो ये रोज ये युवा क्या मुख्यमंत्री आवास में जा, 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 जाएं? और आप बोल और, और तो और राज्य सरकार तमाम युवाओं पे लाठी चार्ज करती है, पानी की बौछार करती है, ये कतई उचित नहीं है। देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी से हम लोक जनशक्ति पार्टी का आग्रह कि वो खुद इस विषय को देखें और इसमें हस्तक्षेप करें।
एक सवाल ये भी है, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने एक पत्र जारी किया था बीते दिन और कहा था कि जो अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर सड़क पर प्रदर्शन करेंगे उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दीजिएगा, और वहीं जो पत्रकार उनकी खबर को पब्लिश करेंगे उनको असामाजिक तत्व बताते हुए उन पर भी कार्रवाई की जाएगी।
देश के चौथे स्तंभ पत्रकार बंधुओं के ऊपर अगर किसी भी तरीके का राज्य सरकार सरकार के प्रशासन के द्वारा अगर कोई भी एक्शन अगर लिया जाता है तो इस पे लोक जनशक्ति पार्टी कड़ा निंदा प्रस्ताव देता है। और अगर ये होता है तो राज्य सरकार का मेरा चेतावनी है, लोक जनशक्ति पार्टी का चेतावनी है, ईंट का जवाब हम मुंह तोड़ पत्थर से देंगे इन्हें।
क्या ये मान लिया जाए कि अगर अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करते हैं और उनकी मांग पूरी नहीं होती है तो उनकी उम्मीदवारी रद्द कर देना ये कहाँ से सही है? आयोग ने ये पत्र जारी करके
ये देखिए, ये तानाशाही सरकार चल रही है। ये जो राज्य सरकार जो एनडीए का चल रहा है बिहार में, ये तानाशाही सरकार चला रहे हैं नीतीश कुमार जी। तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार जी को बिहार का मुख्यमंत्री ना होकर के तालिबान का मुख्यमंत्री होना चाहिए। नीतीश कुमार जी अपने तानाशाही तालिबान में चलाइए।
तो मैं नीतीश कुमार जी को सलाह देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि युवाओं के साथ दिए गए वादे पे वो खड़े उतरे और सम्मान के साथ काउंसलिंग करा के तमाम लोगों को बहाली कराएं।
क्या आपकी पार्टी उनके साथ है? कल महाआंदोलन में क्या आप शामिल होंगे?
देखिए, महाआंदोलन में शामिल होने के लिए राष्ट्रीय नेतृत्व तय करेगा। बहरहाल तमाम युवाओं छात्राओं के इस प्रदर्शन को लोक जनशक्ति पार्टी का समर्थन है और नीतियों का विरोध हम करते हैं। जो बिहार में गलत हो रहा है, चाहे जो कार्य नहीं हुआ है, अधूरा है, उस कार्य को लोक जनशक्ति पार्टी पूरा करेगी। और लोक जनशक्ति पार्टी का जो मैनिफेस्टो था, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, इसी मैनिफेस्टो को देख करके बिहार के मुख्यमंत्री विचलित हो गए थे और उन्होंने Chirag Paswan आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय को अपने नेताओं के द्वारा कालिदास से लेकर सूरदास तक कहलवाने का उन्होंने कार्य किया था कि चिराग हमारी आलोचना करते हैं। मुख्यमंत्री जी, Chirag Paswan जी आपकी आलोचना नहीं करते हैं, आपके द्वारा किया गया अधूरी कार्य को वह आपके तक अवगत करा रहे थे पत्र के माध्यम से। तो नीतीश कुमार जी का जो किया गया अधूरा कार्य, उस कार्य को अगर आप अवगत कराइएगा तो खिसियाई बिल्ली खंभा नोचे, गुस्सा जाते हैं तुरंत, और तानाशाही तो है ही वो। तो आप सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं बिहार में, आपने युवाओं को क्या दिया? पांच चीज आप उंगली पे बता दीजिए कि आपने युवाओं के लिए, छात्राओं के लिए, स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा में आपने क्या किया है बिहार में।
एक आखिरी सवाल है, दलित हॉस्टल भी खाली कराया जा रहा है, बहुत ऐसे जो गरीब तबके लोग हैं, अति पिछड़े लोग हैं, वो खाली कराया जा रहा है, कैसे आपकी पार्टी इसको देख रही है?
बिल्कुल बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी दलित विरोधी हैं। यूं कहें तो स्वर्गीय रामविलास पासवान साहब, जिन्हें भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा उन्हें इनाम भी दिया गया था, पद्म भूषण, तो मुख्यमंत्री जी ने रामविलास पासवान जी के बरखी समारोह में दो मिनट का भी समय उन्हें देना उचित नहीं समझा। तो नीतीश कुमार शुरू से ही दलित विरोधी रहे हैं और अगर एक भी अंबेडकर छात्रावास के ऊपर लाठी चलता है, अगर खाली करवाया जाता है, तो राज्य सरकार को मुंहतोड़ जवाब लोक जनशक्ति पार्टी देगी। और तमाम अंबेडकर छात्रावास में राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Chirag Paswan जी स्वयं खुद जाकर के घूमने का वो कार्य करेंगे। उन्होंने स्पष्ट कर भी दिया है कुछ दिन पहले। जैसे ही वो पटना के धरती पे आते हैं, आज आ ही जाएंगे, तो वो अंबेडकर छात्रावास जरूर जाएंगे।
तो ये थे कृष्ण कुमार कल्लू, जिन्होंने बिहार कर्मचारी चयन आयोग की जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है जो अभी तक रुकी हुई है उसको लेके कल छात्रों का महाआंदोलन है, उसको लेके इन्होंने सीधे तौर पे राज्य सरकार से आग्रह किया है कि उनकी काउंसलिंग जल्द से जल्द होनी चाहिए और लोक जनशक्ति पार्टी और Chirag Paswan उन अभ्यर्थियों के साथ खड़ा है। बाकी की तमाम खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।